दोस्तों, आज मैं आपको Angle grinder की खराब बैरिंग को Change करना सिखाने वाला हूँ। बहुत ही आसान तरीके से आप इस वीडियो को देखकर सीख सकते हैं। सबसे पहले तो आप यहाँ पर देखिए कितना ज़्यादा प्लेस में आ रहा है। ये बाद में आर्मेचर को भी नुकसान पहुँचा सकता है या किसी स्थिति में कभी बैरिंग टूट जाए तो इसका हेड भी खराब हो सकता है। तो इस कंडीशन में आपको बैरिंग जल्द से जल्द Change करनी चाहिए। बैरिंग को Change करने के लिए यहाँ पर हेड में आपको चार स्क्रू मिल रहे हैं, उनको आपने खोल लेना है। स्क्रू को खोलने के बाद आपने यहाँ पर इस हेड को बाहर निकालना है। बाहर निकालने के बाद ये पोर्शन आपका खुलेगा और इसके अंदर बैरिंग रहती है, वो आपकी निकलेगी। तो आ, सबसे पहले तो आप यहाँ पर दो नट मिल रहे हैं, इनको खोल लेना है, जिसमें आपको ब्लेड फंसाई जाती है उन नटों को खोल लेना है, ठीक है। तो इस तरीके से भाई नट आपकी खुल गई, दोनों को खोल लेना है ऊपर नीचे की, तब जाके ये काम बनेगा। इनको रखते हैं साइड पे और यहाँ पर इस पार्ट को हमने खोलना है। खोलने के लिए यहाँ पर या तो आपके पास ओपनर या फिर पुलर हो तो पुलर की हेल्प से इसको आ, या प्रेशर की हेल्प से इसको निकाल सकते हैं। और कोशिश ये कीजिए कि इसमें आप हथौड़ा वगैरह ना मारें, हथौड़ा मारेंगे तो कहीं न कहीं पर डैमेज हो सकता है। तो इसको निकाल लिया है और ये रही इसकी बैरिंग। बैरिंग की भी स्थिति आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब बैरिंग को निकालना कैसे, इसको हल्का सा यहाँ पर हमने दबाना अंदर को, या हथौड़े या फिर किसी ऐसे टूल की हेल्प से कीजिए जिससे इसमें घाव ना लगे। तो इस तरीके से बैरिंग हमारी बाहर निकल जाएगी। आपके यहाँ अच्छा बैरिंग का प्राइस कितना है कमेंट करके बताना, ठीक है। ये बैरिंग मार्केट में आपके यहाँ कितने रुपए की मिलती है ये भी बता देना। तो इस बैरिंग को रख लिया साइड पे। अब हमारे पास है आ, बिल्कुल ओरिजिनल वाली बैरिंग है और उसको हम यहाँ पर लगाने वाले हैं। तो बिल्कुल साइज़ वगैरह सब हमने चेक किया है, फिर भी आपको कंफर्म कराने के लिए हमने दिखा दिया है। अब यहाँ पर इस तरीके से पहले बैरिंग लग जाएगी, यानी कि जैसे हमने निकाला है बिल्कुल वैसे ही फिक्स कर लेना है। और यहाँ पर बिल्कुल ऊपर से ऐसे टूल की हेल्प इसको दबाइए कि ये टूटे या फिर कहीं पर डैमेज ना हो कोई भी पार्ट, ठीक है। तो क्लियरली ये सब कुछ हमारा चेक हो चुका है और बैरिंग इसमें सेट हो चुकी है। ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरीके से। तो यहाँ पर ये सब आपका जब ये काम कंप्लीट हो जाए इसके बाद इसमें आप इस तरीके से इसको बैरिंग को लगाइए। देखिए लग चुकी है बैरिंग और कोई भी अब इसमें दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट में यहाँ पर जैसे हमने इसको निकाला था वैसे लगा लेना। एक चीज़ का ध्यान रखना, यहाँ पर फ्रंट लिखा हुआ है तो फ्रंट वाला जहाँ पर लिखा हुआ है उसको आपने ऊपर की तरफ को रख के इस तरीके से हल्का सा, अगर फिट नहीं आ रहा तो हल्का सा एक दो बारी हथौड़े से मार लेना या फिर ऊपर कुछ ऐसी चीज़ रख के मार लेना जिससे घाव ना लगे, ठीक है। तो इसके बाद हमने इस तरीके से फिट करके इसको चला के एक बार देख लेना, कोई चीज़ इसमें फंस ना रही हो। बाकी अच्छी तरीके से स्क्रू लगा लो और स्क्रू लगाने के बाद इसको आसानी से यूज़ में लेके आ सकते हो। अब इसमें कोई भी प्ले वगैरह नहीं है। और यहाँ पर ये आपने दो नट जो निकाले थे वैसे ही लगा लो जैसे इसकी पोजीशन थी। तो इस तरीके से बैरिंग आसानी से Change करी जाती है। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर कर लेना। Thank you.